आज मैं कच्चे आम की छुंद की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। जी हाँ, आप इसको कच्चे आम की अचारी या इंस्टेंट खट्टा मीठा अचार भी कह सकते हैं। इसका चटपटा खट्टा मीठा टेस्ट सभी को, बड़े छोटे बच्चों सबको बहुत पसंद आता है और आप इसको बना करके कई महीने तक रख सकते हैं। आप इसको पूरी पराठे के साथ साथ यदि आप सफ़र में जा रहे हैं तो आप ले जा सकते हैं या फिर आप बच्चों के टिफ़िन में भी रख सकते हैं। इसका टेस्ट खास तौर से बच्चों को काफ़ी पसंद आता है। कच्चे आम की अचारी बनाने के लिए मैंने दो आमी लिए हैं और ये आमी हमको सख्त और बढ़िया साफ़ सुथरी लेनी है, इसका विशेष ध्यान रखना है। मैंने इन आमियों को धो लिया है और हमें ध्यान रखना है, हमें दाग दगीले वाली आमी बिल्कुल नहीं लेनी है। सबसे पहले हम इन आमियों को छीलेंगे। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, जिससे आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। इस तरीके से हम दोनों आमियों को छील लेंगे और छीलने के बाद हम इनको कद्दूकस करेंगे। इस तरीके से मैंने दोनों आमियों को छील लिया है। अब मैं प्लेट में इनको कद्दूकस कर लेती हूँ। हमें ध्यान रखना है, आमियों को पहले ही धो लेना है, अब हम बाद में नहीं धोएंगे। अगर आपको अचारी बनाने का मेथड अच्छा लगे तो प्लीज़ औरों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए, जिससे और लोगों के पास यूज़फुल वीडियो पहुंच सके। देखिए, इस तरीके से मैंने कद्दूकस कर लिया दोनों आमियों को। देखिए, एक का कलर थोड़ा सा येलो आया है, तो आप इसमें जो चीनी मिलाएं वो अकॉर्डिंग अपनी आमी के अनुसार मिलाएं, क्योंकि कभी-कभी आमी खट्टी होती है ज़्यादा और कभी-कभी थोड़ी कम खट्टी होती है। तो मैं इस तरीके से एक कढ़ाई में डाल लेती हूँ और लगभग हम बराबर चीनी लेंगे। जैसे मेरी 250 ग्राम आमी है तो मैंने करीब 250 ग्राम ही चीनी ली है। आप टेस्ट के अनुसार थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब मैं इसमें चीनी मिला करके अच्छी तरीके से और 15 मिनट के लिए हम इसी तरीके से छोड़ देंगे, जिससे ये आमी अपना जूस छोड़ दें। आप कच्चे आम की अचारी को रूम टेम्परेचर पर रख सकते हैं और करीब 1-2 महीने खा सकते हैं। और यदि आप लंबे समय तक चलाना चाहते हैं तो आप फ्रिज में रखकर करीब इसको 6 महीने तक खा सकते हैं। देखिए, करीब 15 मिनट हो गए हैं और आमियों ने काफ़ी जूस छोड़ दिया है। अब मैं इस कढ़ाई को गैस पर रख देती हूँ और हमें ध्यान रखना है फ्लेम को हम लो रखेंगे, जिससे हमारी चीनी अच्छे से मेल्ट हो जाए। इस अचारी को बनाने में तेल का प्रयोग बिल्कुल नहीं होता है। जो लोग तेल बिल्कुल पसंद नहीं करते हैं वो लोग भी इसको बना करके खा सकते हैं। इस अचारी को बनाने में काफ़ी कम समय लगता है और इसे बनाना भी काफ़ी सरल है। देखिए, इसे पकाते हुए करीब 10 से 15 मिनट हो गए हैं। अब हमारी आमी पक चुकी है। अब मैं इसमें मसालों को मिला लेती हूँ। इसमें आधा चम्मच काला नमक, अब हम इसमें मिलाएंगे आधा चम्मच भुना हुआ हींग जीरा, चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर और चौथाई चम्मच हम इसमें मिलाएंगे गरम मसाला।
आप अपने टेस्ट के अनुसार थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हैं और इनको मिला करके अच्छे से हम चलाएंगे। फ्लेम का हम विशेष ध्यान रखेंगे, हम आंच को तेज़ नहीं करेंगे। धीमी आंच पर हम मसाले मिलाने के बाद 10 मिनट और इसको पकाएंगे। मैंने अचारी को धीमी आंच पर 5 मिनट और पकाया है। देखिए हमारा छुंद बन करके तैयार हो गया है। अब मैं फ्लेम को बंद कर देती हूँ। हमारे कच्चे आम की अचारी या आपका ये छुंद या खट्टी मीठी चटनी मुरब्बा बन करके तैयार है सर्व करने के लिए। आप इस अचारी को कांच के बर्तन में भर करके रख सकते हैं। आप चाहें तो प्लास्टिक का या स्टील का भी ले सकते हैं। आप इसको रूम टेम्परेचर पर रख करके 2 महीने तक खा सकते हैं और यदि आप और लंबे समय तक रखना चाहते हैं तो आप फ्रिज में रख करके करीब 6 महीने तक खा सकते हैं। ये खाने में काफ़ी टेस्टी लगता है। आप इस तरीके से अचारी बनाइए, खाइए और खिलाइए। अपने अनुभव मेरे चैनल बृजवासी व्यंजन में शेयर कीजिए। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ औरों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। फिर मिलते हैं नए रेसिपी के साथ। धन्यवाद।